Welcome back to another video. आज आप लोगों के लिए लेके आ चुका हूँ पांच न्यू कार्स। ये पांचों ऐसी कार है जिनमें से आपको एक ना एक ज़रूर पसंद आने वाली है, क्योंकि इनमें से मुझे भी तीन कार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगी हैं। वो कौन सी है अभी वीडियो में आगे आपको बताता रहूँगा। एक बार एक चीज़ क्लैरिफाई कर देता हूँ, जितनी भी कार रहने वाली है लगभग इनकी प्राइसिंग दस लाख से ऊपर रहेगी और बीस लाख रुपए से नीचे रहेगी। मतलब आप कह सकते हैं कि between ten to twenty lakh rupees. So आप लोग इनमें से अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कार देख सकते हैं, जौन सी आपको पसंद है आप लोग परचेस कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसके लिए आप प्लीज़ यार लाइक कर देना और मेरे को INSTAGRAM पे फॉलो कर लो, जिससे कि अपन लोग वहाँ पे सारे क्वेश्चन क्वेरीज का आंसर कर सकें और जितने भी लाइव अपडेट्स होते हैं वो मैं आपको वहाँ पे देता रहता हूँ। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट कर लेना। तो मैं जल्दी से वीडियो को शुरू करता हूँ। तो आज की लिस्ट की हमारी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर एसयूवी होने वाली है, जो कि मेरी पहली चॉइस रहती है अगर मेरे को बीस लाख रुपए में कोई कार परचेस करनी होती तो, जिसका नाम है निसान टेरा। तो यार ये कार आप लोग देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। इसका प्राइस सुन के आप लोग शॉक हो जाएंगे कि इतने प्राइस में इतने एडवांस फीचर आपको निसान कैसे ऑफर कर सकता है। सो गाइस, इस कार की जो प्राइसिंग है लगभग बीस लाख रुपए रहने वाली है और बीस लाख रुपए के साथ साथ इसकी LAUNCH DATE जो शेड्यूल करी गई है वो है जनवरी 2021। बाकी अगर आप इसके जो प्राइसिंग सुनेंगे, इंजन स्पेसिफिकेशन सुनेंगे तो आप लोग हिल जाने वाले हैं। जैसे कि इसके अंदर आपको 2.5 लीटर का डीजल इंजन देखने के लिए मिल जाता है, 6 स्पीड की मैनुअल और 7 स्पीड की ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ। कार के अंदर आप लोगों को लेदर अपॉल्स्ट्री देखने के लिए मिलने वाली है तीनों ही रो में। और मोस्ट प्रोबेबली कार के अंदर आपको जितने भी काम करने हैं, जैसे कि आपको सीट फोल्डिंग करनी है या फिर फ्रंट की सीट्स एडजस्ट करनी है, सारी चीज़ें आप लोग इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हैं। तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट मुझे इस कार का यही लग रहा है कि आपको मैनुअली कुछ भी नहीं करना है। सो, बाकी अगर नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करें तो आपको आपके कंफर्ट कन्वीनियंस के लिए इस कार के अंदर बहुत सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि 8 से 10 इंचेस तक का इंफोटेनमेंट स्क्रीन जो कि आपके सारे फीचर्स को सपोर्ट करेगा, जो कि Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, aux, navigation वगैरह सारी चीज़ें। और इस कार के अंदर आप लोगों को मल्टीपल ब्लूटूथ कनेक्शन का फीचर भी देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें होता यह है कि आप सेम टाइम पे एक से ज़्यादा ब्लूटूथ को कनेक्ट करके अपने अकॉर्डिंग सॉन्ग को प्ले कर सकते हैं। इसके I R V M के अंदर आपको एक बड़ा ही अमेजिंग फीचर देखने के लिए मिलने वाला है। उसमें आप लोग अपना कैमरा एक्सेस कर सकते हैं, रियर का कैमरा, मतलब जो रियर में आपका कैमरा लगा हुआ होता है उसको आप एक्सेस कर सकते हैं चलती कार के अंदर। तो ये एक बहुत बढ़िया फीचर मेरे को लगा। सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए कार के अंदर आप लोगों को all disc brake, A B S, E B D, reverse parking sensor, front parking sensor और hill hold assist, tyre pressure monitoring system जैसे सारे सेफ्टी सिक्योरिटी के फीचर भी देखने के लिए मिलने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं इसके कुछ और इसकी अच्छी बातों की तरफ, जैसे कि इसके अंदर आप लोगों को काफ़ी बढ़िया ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ देखने के लिए मिल जाएंगी, क्योंकि कार के अंदर आप लोगों को फोर बाय फोर का फीचर तो मिलेगा ही, उसी के साथ कार आपकी रियर व्हील ड्राइव रहने वाली है, जैसे कि अपनी महिंद्रा स्कॉर्पियो है। सो बाकी चलो आगे बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी नेक्स्ट कार की तरफ। आने वाली एक न्यू कार जिसका नाम है एम जी जी एस। तो ये कार भी मुझे लगता है इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा पसंद करी जाने वाली है। हेक्टर से थोड़ी सी छोटी होने वाली है और प्राइस में भी उससे कम रहेगी। लगभग इस कार की जो प्राइसिंग है पंद्रह लाख रुपए रहने वाली है। और अगर LAUNCH DATE की बात करी जाए तो इसको एम जी लॉन्च कर देगा 2021 के अंदर। तो इस कार की जो लेंथ रहने वाली है लगभग पैंतालीस सौ एम एम के आसपास लेंथ रहेगी, छब्बीस सौ पचास एम एम का इसका व्हील बेस रहने वाला है। तो ऑब्वियसली ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि Hyundai Creta, Kia Seltos जैसी कार के साथ ही कॉम्पिटिट करने वाली है। उस हिसाब से इस कार के अंदर इंजन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने के लिए मिल जाएंगे और फीचर भी काफ़ी ज़्यादा अपग्रेडेड लेवल के आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को इस कार के अंदर 2.0 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगा, जो 220 पीएस की पावर जनरेट करता है 350 न्यूटन मीटर टॉर्क पे। और दूसरा इस कार के अंदर आपको 1.4 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगा, जो कि आपको काफ़ी बढ़िया पावर दे देगा, 170 हॉर्स पावर प्रोड्यूस कर देता है 250 न्यूटन मीटर टॉर्क पे। तो दोनों ही इंजन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और आपको ट्रांसमिशन की बात करी जाए तो आपको जो छोटा इंजन है वो सिक्स स्पीड की मैनुअल ट्रांसमिशन ऑफर करेगा और जो 2.0 लीटर वाला इंजन है वो आपको सेवन स्पीड की डीसीटी ऑफर करने वाला है। फ्रंट में कार के अंदर आप लोगों को एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने के लिए मिल जाएंगे, प्लस डीआरएल्स मिलने वाले हैं। रियर में आपको एलईडी टेल लैम्प्स मिलेंगे। कार के अगर कुछ फीचर्स के बारे में बात करूँ तो इस कार के अंदर आपको फोर बाय फोर कैपेबिलिटी भी देखने के लिए मिलेगी और कार आपकी दूसरे वेरिएंट में आपको फ्रंट व्हील ड्राइव भी मिल जाएगी। काफ़ी बड़े साइज़ की इस कार के अंदर आपको पैनारोमिक सनरूफ देखने के लिए मिलने वाली है। आर सेवेंटीन इंचेस तक के काफ़ी न्यू डिज़ाइन के आपको एलॉय व्हील मिलने वाले हैं। उसी के साथ अगर कंफर्ट कन्वीनियंस की बात करी जाए तो इस कार के अंदर आप लोगों को काफ़ी ह्यूज साइज़ का इंफोटेनमेंट स्क्रीन भी मिल जाएगा, जो कि आपके सारे फीचर्स को सपोर्ट करेगा और काफ़ी ज़्यादा अपग्रेडेड होगा। एम जी हेक्टर जैसा स्लो नहीं होगा, उससे काफ़ी ज़्यादा ये एडवांस होने वाला है और आपकी कमांड्स को एक बार में ही सारी कमांड्स को सुनने वाला है। तो इस कार के लिए एक्साइटमेंट लोगों का मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा होने वाला है। सो let's see, देखते हैं इसको ट्वेंटी ट्वेंटी में कब तक लॉन्च करा जाता है। बढ़ते हैं आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट कार की तरफ। तो ये दो कार है जो लिस्ट की मुझे आज की काफ़ी ज़्यादा पसंद। नेक्स्ट कार गाइज हमारी वी डब्ल्यू की तरफ से आ रही है जीटा। तो गाइज ये एक ऐसी कार थी जो अपने सेगमेंट में काफ़ी मतलब अच्छा नहीं सेल हो रही थी, तो कुछ टाइम पहले इसको वी डब्ल्यू ने साइलेंटली इंडिया में से इसको डिसकंटिन्यू कर दिया था। तो वो अब इसका एक बार फिर से इसका न्यू वेरिएंट को लेके आने वाला है, इंडिया में लॉन्च करने वाला है और बहुत ही ज़बरदस्त फीचर के साथ इस कार को लॉन्च करा जाने वाला है। प्राइसिंग की बात करी जाए तो लगभग सत्रह लाख रुपए इस कार का प्राइस रहने वाला है। और वहीं अगर इसकी LAUNCH DATE की बात करूँ तो 2021 मई या जून तक इस कार को लॉन्च करने का शेड्यूल भी डेट करी गई है। बाकी अगर एक बार इसके इंजन की तरफ नज़र डालते फिर आपको इसके ज़बरदस्त फीचर बताऊंगा। तो इसमें आपको एक ही इंजन मिलेगा जो थोड़ा सा मतलब डिसअपॉइंटमेंट लग रहा है, क्योंकि इसके अंदर आपको 1.4 लीटर का एक T S I turbocharge petrol engine offer करने वाला है वी डब्ल्यू। पावर आउटपुट आपको 150 हॉर्स पावर मिल जाएगी अराउंड आपको 250 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क पे। सिक्स स्पीड की मैनुअल और एट स्पीड की डी सी टी ट्रांसमिशन के साथ आप लोगों को कार ऑफर करी जाने वाली है। अब बात आती है इसके फीचर्स की। सबसे पहले इसका जो फ्रंट है उसमें आपको काफ़ी बड़े साइज़ की ग्रिल दी गई है, पहले से थोड़ी सी इन्हेंस करी है जिससे कि फ्रंट की लुक और भी ज़्यादा खतरनाक सी सामने निकल के आए। बाकी इंटीरियर में इसके 10.25 इंचेस तक का इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलेगा, फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, 510 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा, कम से कम 65 से 70 लीटर तक का इसका फ्यूल टैंक मिलने वाला है। माइलेज तो इतनी अच्छी नहीं मिलेगी, माइलेज आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस कार से 10 से 12 की माइलेज मिलने वाली है, क्योंकि भाई टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन है। अब बाकी कार बहुत ज़बरदस्त होने वाली है, इंटीरियर की fit and finish, build quality, या फिर आप लोग इसका लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील देख लो, लेदर रैप्ड गियर नॉब देख लो, कुछ भी चीज़ देख लो, कार इंटीरियर से बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट लेवल की होने वाली है। तो आगे बढ़ते हैं लिस्ट की नेक्स्ट कार की तरफ।
टाटा की तरफ से आने वाली ग्रेविटास। इस कार के बारे में तो आप में से बहुत सारे लोग जानते ही होंगे। तो इसकी जो प्राइसिंग रहने वाली है लगभग पंद्रह लाख रुपए के आसपास इसकी प्राइसिंग रहेगी। और LAUNCH DATE की अगर मैं बात करूँ तो इस कार को भी 2021 में ही टाटा अब लॉन्च कर पाएगा, क्योंकि कोविड नाइन्टीन ने गाइस पूरा 2020 खा गया है। तो 2020 तो मतलब बिल्कुल ही बेकार सा ही ईयर जाने वाला है हर किसी का, चाहे वो कोई भी हो, डजेंट मैटर कोई भी हो। सो बाकी अगर इसके इंजन की बात करूँ तो इसके अंदर आपको 2.0 लीटर का टर्बोचार्ज डीजल इंजन देखने के लिए मिल जाता है, 170 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करके देता है। अब यही सेम इंजन आपको हैरियर के अंदर भी देखने के लिए मिलने वाला है। 17 इंचेस तक के इसके अंदर आपको काफ़ी बड़े साइज़ के एलॉय व्हील देखने के लिए मिलेंगे, जिनकी लुक्स मुझे तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रही है। लगभग इसके अंदर आप लोगों को 8 से 10 इंचेस तक का इंफोटेनमेंट स्क्रीन भी मिल जाएगा, जो Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, aux, navigation, USB वगैरह बहुत सारे फीचर्स को सपोर्ट करने वाला है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक, रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स देखने के लिए मिलने वाले हैं। कार के अंदर आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने के लिए मिलेगा, सेमी डिजिटल होने वाला है। बस यार ग्रेविटास के अंदर एक ही चीज़ का मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम लगा है कि इसके अंदर आप लोगों को सनरूफ ऑफर नहीं करी है टाटा ने। अगर इस कार के अंदर सनरूफ आ जाती गाइस तो लिटरली कसम से मज़े ही आ जाने थे। कोई बात नहीं हो, अगर नहीं है तो हम काम चला लेंगे। आप सभी लोग जानते होंगे कि ये ग्रेविटास जो है टाटा हैरियर का ये एक सेवन सीटर वेरिएंट है, तो अगर आपकी बड़ी फैमिली है तो आप लोग इस कार के साथ जा सकते हैं। फ्रंट के अंदर आप लोगों को इस कार के अंदर L E D D R Ls plus L E D projector headlamp देखने के लिए मिलेंगे, जो कि ग्रेविटास के अंदर तो आएंगे मगर पहले हैरियर में नहीं आया करते थे, अब हैरियर में भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और काफ़ी ज़्यादा सिमिलर लुक है, बहुत ही छोटे मोटे माइनर से चेंजेस हैं इनमें हैरियर और ग्रेविटास में, आप लोग देख के पता भी नहीं लगा पाएंगे। जो थर्ड रो ऑफ सीट रहने वाली है कार की, वहाँ पे आपको अच्छा खासा स्पेस मिल जाएगा, क्योंकि इसकी लेंथ जो है हैरियर से थोड़ी सी ज़्यादा है। और थर्ड रो ऑफ सीट के पैसेंजर्स के लिए वहाँ पे आपको separate A C vent plus cup holder भी देखने के लिए मिलने वाले हैं। तो ये कार कॉम्पिटिट करेगी X U V five double O के साथ, जीप कंपस के साथ, एम जी की हेक्टर के साथ। तो क्या लगता है आप लोगों को ये उन कार को अच्छा खासा कड़ा मुकाबला पेश कर पाएगी या नहीं कर पाएगी? तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में आके आप लोग दे सकते हैं। आगे बढ़ते हैं लिस्ट में नेक्स्ट कार की तरफ, और उससे पहले यार गाइस अगर आप लोग वीडियो अभी तक देख रहे हो तो प्लीज़ यार एक बार लाइक कर दो, प्लीज़ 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 सारे भाई एक बार लाइक कर दो, और INSTAGRAM पे फॉलो कर लो यार, आप लोग फॉलो करोगे तो वहाँ पे हम लोग बातचीत कर पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लिस्ट में लास्ट कार की तरफ। एम जी की तरफ से आने वाली एक एम पी वी जिसका नाम है M G Maxus G ten. ये कार सीधा सीधा कॉम्पिटिट करेगी किया कार्निवल को, और मुझे लग रहा है ये उसकी मार्केट को खा जाएगी, क्योंकि इस कार के अंदर एम जी ने बहुत ही अल्टीमेट लेवल के आप लोगों को फीचर ऑफर करे हैं। उसी के साथ साथ सबसे पहले इसके इंजन्स और LAUNCH DATE की तरफ हम नज़र डालेंगे। तो गाइज इसकी जो LAUNCH DATE शेड्यूल करी गई है वो है 2020 के एंड तक। और पहले प्राइस भी बता देता हूँ एक बार आप लोगों को, इसकी प्राइसिंग लगभग 20 लाख रुपए रहने वाली है। बात आती है अब इसके अंदर आपको कितने और क्या इंजन मिलने वाले हैं। तो दो इंजन आपको इस कार के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। 1.9 लीटर का डीजल इंजन, जिससे कि आप लोगों को 150 पीएस की पावर मिल जाएगी, 320 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा। दूसरा 2.0 लीटर का टर्बोचार्ज डीजल इंजन, जिससे कि आप लोग 224 बी की पावर मिल जाएगी और 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा। तो पावर और टॉर्क तो दोनों इंजन की बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। सिक्स स्पीड की मैनुअल प्लस ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ कार ऑफर करी जाने वाली है। अब इसके अगर मैं फीचर्स की बात करूँ तो कार का जो डिज़ाइन है वो तो कोई बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, मगर इसके जो फीचर हैं वो किसी भी कस्टमर को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करने वाले हैं। जैसे कि इस कार के अंदर आप लोगों को रियर के जो डोर्स हैं वो ऑटोमेटिकली ओपन और क्लोज होने वाले मिलेंगे, जो स्लाइडिंग डोर्स है वो ऑटोमेटिकली खुल जाएंगे इलेक्ट्रॉनिकली और वो बंद हो जाएंगे। 10.1 इंचेस तक का इंफोटेनमेंट स्क्रीन देखने के लिए मिलेगा, जो कि साइज़ में बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। तीन पार्ट में डिवाइड हुई हुई इस कार के अंदर आप लोगों को सनरूफ देखने के लिए मिलेगी। फ्रंट के दो बंदों के लिए अलग, जहाँ पर ड्राइवर और को ड्राइवर रहता है, बीच वालों के लिए अलग और रियर वालों के लिए अलग। सबसे ज़्यादा अमेजिंग फीचर इस कार का मुझे यही लगा। सीटिंग के लेआउट की बात करी जाए तो इस कार के अंदर आप लोगों को सिक्स सीटिंग ऑप्शन मिलेगी, सेवन मिलेगी और नाइन मिलेगी। तो सीटिंग के कैपेसिटी के हिसाब से भी काफ़ी बड़ी कार होने वाली है। तो जिस हिसाब से इसकी जो डायमेंशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग होंगी। तो इस कार को भी आप लोग कंसिडर कर सकते हैं। तो इस वीडियो को इसी नोट पर एंड करता हूँ। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाय।